हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। mahila supervisor tyari के लिए हमारे प्रैक्टिस सेट चल रहे थे और ये हमारा सेट नंबर थर्टीन है। इसके पहले हम बारह सेट कर चुके हैं। बहुत ही शानदार ये प्रैक्टिस सेट है। करीब तीन प्रकार के कोर्सेज चैनल पर चल रहे हैं मेरे। एक सुपरवाइज़र के लिए थ्योरी क्लास चल रही है जिसको हम c सीरीज़ के नाम से, इसमें भी करीब चौदह पंद्रह वीडियो हो चुके हैं। एक तीन हज़ार प्लस प्रश्नों का जो हमारे नोट्स के साथ आपको mcq प्रैक्टिस सेट मिलता है उसके प्रश्न करवा रही हूँ और एक ये प्रैक्टिस सेट चल रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके द्वारा भी मैं आपको करवा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। इस सेट के करीब इक्यानवे क्वेश्चन हो चुके हैं और ये बानवे क्वेश्चन से स्टार्ट है। इसके पहले की सीरीज़ अगर आपको देखना है तो वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। पूरे इसके पूरे वीडियो आप वहाँ से देख सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, पोषण आहार की आवश्यकता होती है। पोषण आहार जो होता है उसकी आवश्यकता क्यों होती है? ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, शरीर में वृद्धि, विकास, टूटी फूटी कोशिकाओं के निर्माण के लिए, रोगों से शरीर की रक्षा के लिए, उपरोक्त सभी। तो इसके कारण है उपरोक्त सभी। पोषण आहार की हमें आवश्यकता इन सब के लिए होती है। हमारे शरीर को पोषण मिलता है, हमारे शरीर को खाद्य पदार्थ सही सही मिलते हैं तो हमारा शरीर अच्छे से काम करता है, ऊर्जा मिलती है हमारे शरीर को। अगर हम पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन लेते हैं तो हमारे शरीर में वृद्धि विकास होता है। पोषक तत्व में सभी आ जाता है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट भी आ जाता है, प्रोटीन भी आ जाता है, इसके बाद फैट भी आ जाता है, वसा मतलब जिसको हम वसा बोलते हैं फैट को, वो आ जाता है, फाइबर्स आ जाते हैं। ये सभी जो चीज़ें हैं वो पोषण पदार्थ या पोषक पदार्थ के अंतर्गत आती हैं। प्रोटीन इसमें शरीर में वृद्धि और विकास करता है। प्रोटीन की अगर डेली रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो एक पुरुष को चौवन ग्राम प्रोटीन और एक महिला को छियालीस ग्राम प्रोटीन चाहिए है। ये एन सी एम आर जो आई सी एम आर की रिपोर्ट है दो हज़ार बीस, उसके अकॉर्डिंग ये मात्रा है। और जो गर्भवती महिला है उसको करीब सत्तर ग्राम प्रोटीन चाहिए रहता है और जो स्तनपान कराने वाली महिला है उसको करीब नब्बे ग्राम प्रोटीन चाहिए रहता है। ये औसत एक एवरेज है, ये प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोषक तत्व क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं? बृहत पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व, का और खा दोनों उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पोषक तत्व में बृहत पोषक तत्व भी आ जाते हैं और सूक्ष्म पोषक तत्व भी आ जाते हैं। का और खा दोनों इसका आंसर हो जाएगा। देखो, बृहत पोषक तत्व वो होते हैं जो जिनकी हमारे शरीर को अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट हो गया, कार्बोहाइड्रेट की हमारे शरीर को अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। प्रोटीन बृहत पोषक तत्व में आ जाते हैं, इनकी हमारे शरीर को ज़्यादा आवश्यकता होती है। वसा जो है बृहत पोषक तत्व में आ जाते हैं, ये हमारे शरीर के बृहत पोषक तत्व होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा। सूक्ष्म पोषक तत्व की बात की जाए तो हो गया जिंक हो गया, जो आयरन हो गया, जिंक हो गया, आयरन हो गया, और भी जैसे मैग्नीज हो गए, छोटे छोटे खनिज पदार्थ हो गए, खनिज पदार्थ, लवण हो गए, ये सभी क्या हो जाते हैं, सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं। लेकिन चाहे बृहत पोषक तत्व हो जिसको हम मैक्रो बोलते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, और सूक्ष्म पोषक तत्व हो जिनको हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, ये दोनों ही पोषक तत्व शरीर के लिए आवश्यक होते हैं।
अगला है बृहद पोषक तत्व में क्या शामिल है? बृहद पोषक तत्व मुख्य मैक्रोन्यूट्रिएंट। अभी मैंने ऊपर बताया कि कार्बोहाइड्रेट जो है वो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में आ जाएंगे, वसा मैक्रोन्यूट्रिएंट में आ जाएंगे, प्रोटीन भी आ जाएंगे, कुछ खनिज लवण भी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में आते हैं, विटामिन मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में आते हैं। विटामिन्स हमारे शरीर में रोगों से लड़ने में हमारी मदद करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में क्या आ जाता है? एफ इसका आंसर जाएगा उपरोक्त सभी। सूक्ष्म पोषक तत्वों में इनमें क्या शामिल हो जाएगा? विटामिन्स, सूक्ष्म मात्रिक खनिज लवण, उपरोक्त दोनों। तो विटामिन्स भी हमको सूक्ष्म मात्रा में आवश्यक होते हैं और खनिज लवण भी हमको सूक्ष्म मात्रा में आवश्यक होते हैं, तो दोनों ही ऊपर ए और बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है विटामिन किस किस चीज़ में होता है? विटामिन ए जो होता है वो किस किस चीज़ में होता है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी या जीरोप्थैलेमिया रोग हो जाता है। इसको शुष्क अलमिथा भी बोलते हैं, मतलब इसमें आंखें जो होती हैं वो शुष्क पड़ जाती हैं और रात को दिखाई भी नहीं देता, इसको जीरोप्थैलेमिया रोग भी बोलते हैं। तो विटामिन ए जो होता है सबसे एक और इसकी मेन बात, ये हमारे शरीर में यकृत में जमा होता है। यकृत जो कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, यकृत को लीवर भी बोलते हैं, और ये यहाँ पे जमा हो जाता है। तो बोलेंगे विटामिन ए कहाँ पर होता है, कहाँ पाया जाता है? मछली में, दूध एवं दूध से बने सामान में, लाल पीले फल में, हरी पत्तेदार सब्जी में, या सभी में। तो विटामिन ए जो होता है वो सभी में पाया जाता है, इन सभी में विटामिन ए की बराबर ही मात्रा पाई जाती है। तो विटामिन मछली में भी होता है, दूध से बने सामानों में भी होता है, लाल पीले फल में भी होता है और हरी पत्तेदार सब्जी में भी होता है। उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स विटामिन ए के बारे में ये ज़रूर याद रखिएगा कि ये कहाँ पे स्टोर होता है, ये यकृत में स्टोर होता है और ये प्रतिरक्षीय पदार्थ के रूप में काम करता है, हमारे शरीर को रोगों से लड़ने में मदद करता है, तंत्रिका तंत्र को मजबूत बनाने में भी ये मदद करता है। अगला क्वेश्चन है विटामिन डी किस में होता है? दूध में, मक्खन में, मछली में, उपरोक्त सभी। विटामिन डी को जो नाम देते हैं वो कैल्सीफेरॉल देते हैं। विटामिन बी जो डी होता है वो कैल्सीफेरॉल कहलाता है। कैल्शियम इसका मुख्य स्रोत होता है और ये जो विटामिन डी होता है ये हड्डियों में मुख्यतः पाया जाता है, हड्डियों में ये जमा होता है। इसकी अगर इसकी शरीर में कमी हो जाती है तो हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। मतलब अगर जो अपने छोटे में अगर बच्चों की बात करें, बच्चों के शरीर में अगर विटामिन डी की कमी हो जाती है रिकेट्स नामक रोग हो जाता है, और अगर बड़ों में विटामिन डी की कमी हो जाती है तो ऑस्टियोपोरोसिस नाम का एक रोग होता है, तो वो बड़ों में हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, हड्डियाँ पतली हो जाती हैं। तो ये आपको याद रखना है, ये विटामिन डी से होने वाले रोग होते हैं। विटामिन डी की कमी से क्या हो जाता है, रिकेट्स नामक रोग हो जाता है। इसके अलावा ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग भी हो जाता है। ऑस्टियो, जिसको हम ऑस्टियो को रिलेट करके हम अगर याद करेंगे तो ऑस्टियो का मतलब ही हड्डी होता है, तो ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग भी विटामिन डी के कारण ही हो जाता है। विटामिन डी कहाँ पे होता है? दूध में, मक्खन में, मछली में, सभी इन सभी चीज़ों में विटामिन डी पाया जाता है।
फ्रेंड, अगर आप लोगों को लग रहा है कि महिला सुपरवाइज़र की वैकेंसीज कब आएगी, अभी तक उसका नोटिफिकेशन कैलेंडर में अपडेट नहीं हो, देखो कैलेंडर जो है आनन फानन में जारी कर दिया है, क्योंकि आचार संहिता के कारण कुछ भी काम अपडेट तो नया नहीं होगा, लेकिन इसके पद जो हैं वो स्वीकृत हो चुके हैं। करीब 400 से 500 पद अभी स्वीकृत हो चुके हैं। इसके अलावा एक सौ पंचानवे नई आंगनबाड़ियाँ बनी हैं। अभी नई आंगनबाड़ियों के लिए कम से एक सौ पंचानवे के लिए करीब ये सौ तो नए पद स्वीकृत और करेंगे। तो आंगनबाड़ी सुपरवाइज़र मतलब मोस्ट अवेटेड वैकेंसी है और मतलब उन व्यापम की भी सबसे प्रायोरिटी लिस्ट में है। तो इसके लिए आप लोग तैयारी करते रहिए, ये मत सोचिए कि कैलेंडर में आया या नहीं, आप अपनी तैयारी बेस्ट रखिए। उन लोग का कोई भरोसा नहीं है, आचार संहिता जैसे निपटे उन लोग नोटिफिकेशन दे दे और अगस्त में एग्ज़ाम ले लें, आपका सितंबर में एग्ज़ाम ले लें। दो सितंबर और दिसंबर का पूरी तरह हटा दिया। ऐसा ही भी वैकेंसी आनी थी, ट्रेनिंग ऑफिसर की वैकेंसी भी आनी थी, हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी भी आनी थी, तो ये सभी वैकेंसीज उन्होंने क्या है हटा दी है। तो ये फिर से जुड़ जाएंगी, कैलेंडर फिर अपडेट हो जाएगा। आप लोगों को अपनी तैयारी बिल्कुल बहुत अच्छे से कर लेनी है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सअप पर सेव नहीं कराया है तो इस नंबर पर हाई लिखकर मुझे व्हाट्सअप पर अपना नंबर सेव करा दीजिए, जिससे आपको मेरे स्टेटस के थ्रू अपने को बहुत सारे क्वेश्चन याद होते रहेंगे। हमारा जो सुपरवाइज़र का पैकेज है अगर आप वो लेना चाहते हैं तो भी आपको मुझे इसी नंबर पर व्हाट्सअप करना पड़ेगा। हमारे सुपरवाइज़र के जो पैकेज है उसमें आपको टोटल सेवन बुकलेट मिलती हैं, जिसमें एक प्रैक्टिस बुकलेट मिलता है तीन हज़ार प्लस एम सी क्यू का, एक एक हज़ार प्लस वन लाइनर की एक बुकलेट मिलती है और पांच बुकलेट आपको थ्योरी की मिलती है। सबसे मेन चीज़ होती है एक जो ऑनलाइन तैयारी के लिए एक ग्रुप मिल रहा है, इस ग्रुप में हम आपकी तैयारी करवाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं, रोज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं, टेस्ट लिए जा रहे हैं, वहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पीडीएफ बना के दी जा रही है। हमारी सभी वीडियो की पीडीएफ उस ग्रुप में दी जाती है। कोई भी टॉपिक अगर कठिन लग रहा है तो उसको सरल तरीके से कैसे पढ़ सकते हैं हम इस ग्रुप में करवाते हैं। तो ये सभी कुछ आपको जो मिल रहा है वो तेरह सौ निन्यानवे में मिल रहा है, प्लस इसमें हंड्रेड रुपीज़ कुरियर चार्ज रहता है। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी किस में होता है? हरी सब्जी में भी होता है, आंवला में तो होता ही है, नींबू में भी होता है, अंकुरित दालों में भी होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। विटामिन सी जिसको हम नाम देते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल, इसकी कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। स्कर्वी ये मसूड़ों से संबंधित बीमारी है, मसूड़ों से खून निकलने लगता है, दर्द होता है, तो ये सभी स्कर्वी से संबंधित रोगों में जाता है। इसके लिए खट्टे फलों को खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि विटामिन सी जो है खट्टे फलों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है लोह तत्व का स्रोत क्या है? लोह तत्व पालक भाजी, खजूर, मूंगफली, गुड़। देखो लोह तत्व हमारे शरीर में जो कि जिसको हम आयरन बोलते हैं, हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा मतलब अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो लोह तत्व की होती है, क्योंकि हमारे शरीर का जो खून होता है वो इसी लोह तत्व से ही बना होता है। हीम हीम जो कि एक ब्लड का है और ग्लोबिन जो कि एक प्रोटीन होता है। हीम एक वर्णक होता है जिसके कारण हमारा शरीर जो रक्त होता है उसका कलर लाल होता है। आयरन की बात की जाए तो पुरुषों में अगर आयरन की मात्रा दी जाएगी, कितनी मात्रा पुरुषों को ज़रूरत होती है, तो 19 मिलीग्राम आयरन पुरुषों को डेली ज़रूरत होता है। और महिलाओं की बात की जाए तो महिलाओं को 27 मिलीग्राम आयरन डेली ज़रूरत होती है, पुरुषों से ज़्यादा ज़रूरत होती है महिलाओं को। गर्भवती महिलाओं की बात की जाए तो 29 मिलीग्राम महिलाओं को गर्भवती महिलाओं को ज़रूरी होती है। और धात्री महिलाओं की बात की जाए तो 23 मिलीग्राम धात्री महिलाओं को ज़रूरी होती है। अगर 10 से पच बारह साल के लड़के की बात की जाए तो 16 मिलीग्राम ज़रूरत होती है और लड़की की बात की जाए तो 28 मिलीग्राम ज़रूरत होती है। ये आयरन की आयरन की रिक्वायरमेंट है। आईसीएमआर रिपोर्ट के अनुसार 2020 के अनुसार ये आरडीए की रिक्वायरमेंट है जो कि ज़रूरत होती है। तो ये ये भी मैंने अपने ग्रुप में बच्चों को बहुत अच्छे से याद करवा दिया है और बहुत अच्छे से ये सभी जितनी जितनी मात्रा ज़रूरत होती है मैं बहुत सरल तरीके से तैयार करा के मेरे जितने भी स्टूडेंट ग्रुप से जुड़े होते हैं उनको ये याद है सब कुछ कि कितनी कितनी मात्रा ज़रूरत होती है। तो ये सभी आप भी याद रखिएगा। लोह तत्व का स्रोत ये सभी हो जाएंगे, पालक में भी, गुड़ में भी, खजूर में भी, मूंगफली में भी लोह तत्व पाया जाता है। फ्रेंड्स, ये हमारे महिला सुपरवाइज़र के नोट्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये टोटल 7 बुकलेट आपको दी जाती हैं। आप देख सकते हैं volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, volume 5, 6 और 7। इसमें पहली जो बुकलेट मिलती है वो पोषण एवं स्वास्थ्य की रहती है। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में हैंड रिटन, इसको ऐसा लगेगा आपने खुद ही नोट्स प्रिपेयर किया है। इसमें सब कुछ गर्भवती की देखभाल हो, टीकाकरण हो, पोषण हो, सब कुछ है इसमें कवर। साथ में कुछ वन लाइनर फैक्ट भी दिए हैं, इंपॉर्टेंट सारांश भी दिया हुआ है, पूर्व परीक्षा में आए हुए प्रश्न भी समाहित किए हैं। ये दूसरी बुकलेट जो है वो योजना एवं संस्थाओं से है, 500 प्लस योजनाओं से संबंधित प्रश्न है। तीसरी बुकलेट गणित तर्क शक्ति कंप्यूटर की है और चौथी बुकलेट शिशु की प्रारंभिक देखभाल एवं शिक्षा की है। पांचवी बुकलेट महिला पर्यवेक्षक के जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, 3000 प्लस mcq का ये प्रैक्टिस सेट आपको मिलता है। उसके बाद छठवीं वॉल्यूम में आपको नियम, प्रबंधकीय गुण, शारीरिक संरचना, विकास की अवधारणा और सातवें बुकलेट में आपको 1000 वन लाइनर की जो है क्वेश्चन मिलते हैं। 1000 वन लाइनर पूरा जो बुकलेट है उनका सारांश मिलता है। 1399 प्लस 100 इसका कोरियर चार्ज है। जैसे ही आप पेमेंट करते हैं, अपना एड्रेस भेजते हैं, 7 से 8 वर्किंग डेज में ही आपके पास पहुंच जाते हैं। आपको मुझे व्हाट्सअप करना है इस नंबर पर और बताना है कि आपको नोट्स लेना है। हम आपको पेमेंट नंबर देंगे, आपको पेमेंट करना है, अपना एड्रेस भेजना है। जैसे ही आपका पेमेंट आता है हम आपको एक ग्रुप से जोड़ लेते हैं, वहाँ ग्रुप में आपकी ऑनलाइन तैयारी स्टार्ट हो जाती है। ऑनलाइन तैयारी प्लस ऑफलाइन दोनों ही आपको 1399 प्लस 100 में हम केवल ऑनलाइन नहीं दे रहे हैं, ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों ही प्रोवाइड करा रहे हैं हम आपको। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर कीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर ये ऊपर दिया हुआ है। इसी 1399 प्लस 100 में ऑफलाइन नोट्स भी आपके पास ये 7 बुकलेट पहुंच जाएंगी और ऑनलाइन तैयारी के लिए ग्रुप भी आपको मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, संतुलित आहार से क्या आशय होता है? भोजन में सभी पोषक तत्वों का सही अनुपात, भोजन में अत्यधिक विटामिन का होना, अत्यधिक प्रोटीन का होना या अधिक ऊर्जा प्रदान करने वाले तत्व का होना। तो संतुलित आहार का मतलब होता है भोजन में सभी पोषक तत्व सही अनुपात में हो, उसको संतुलित आहार कहते हैं। ऊर्जा प्रदान करने वाले आहार कौन से होते हैं? समस्त अनाज, गुड़ शक्कर, घी, तेल, आलू, केला। <coughs> तो इनमें से कौन सा ऐसा तत्व है जो ऊर्जा प्रदान करते हैं? ये सभी तत्व ही ऊर्जा प्रदान करते हैं। अगला है शरीर का विकास, बुद्धि एवं रखरखाव रखने वाला आहार कौन सा है? दालें दालें भी रखती हैं, दूध एवं दूध से बने पदार्थ ये भी रखते हैं, मांस, मछली, अंडा ये भी रखते हैं, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है रोगों से प्रतिरक्षा के लिए आहार कौन सा है? हरी पत्तेदार सब्जियां, जमीन के नीचे होने वाली सब्जियां, फल, उपरोक्त सभी, तो ये सभी इसका आंसर हो जाएगा। फ्रेंड कमेंट करके बताइएगा मुझे कि हमारे शरीर में प्रतिरक्षा का कार्य कौन करता है, ऐसा कौन सा पोषक तत्व है जो हमारे शरीर में प्रतिरक्षा या रक्षात्मक आवरण प्रदान करता है, हमारे शरीर को रक्षात्मक प्रणाली प्रदान करता है। ये आप मुझे कमेंट करके सभी लोग जरूर बताइएगा। अगला है संतुलित आहार में क्या क्या शामिल होना चाहिए? विटामिन होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट भी होना चाहिए, प्रोटीन भी होना चाहिए, वसा भी होना चाहिए, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है सब्जियां, हरी पत्तेदार भाजी, फल, दूध, दही में अधिक क्या पाया जाता है? खनिज तत्व, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट या इनमें से कोई नहीं। जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं उनमें क्या पाया जाता है? तो उनमें अधिक पाया जाता है विटामिन। क्या पाया जाता है इनमें? विटामिन्स अधिक पाए जाते हैं। अगला है खजूर, शहद, गेहूं, चावल में किस तत्व की पूर्ति होती है? कोई खजूर खाए, शहद खाए, गेहूं खाए, चावल खाए, इनसे सबसे ज़्यादा क्या मिलेगा? प्रोटीन, खनिज या कार्बोहाइड्रेट? तो इससे मिलेगा कार्बोहाइड्रेट। खजूर से, शहद से, गेहूं, चावल से क्या मिलेगा? कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। अगला है दूध, घी, मछली, मक्खन, तेल में अधिक होता है। दूध, घी, मछली, मच्छी, मक्खन, तेल में क्या होता है सबसे ज़्यादा? तो इसमें सबसे ज़्यादा होता है फैट, मतलब वसा होता है। एक ग्राम वसा से करीब नौ किलो कैलोरी प्राप्त होती है। अगला है हमारे द्वारा जो कैलोरी प्राप्त की की जाती है उसके उसके स्रोतों को घटते क्रम में बताइए। हमारे द्वारा जो कैलोरी प्राप्त की जाती है उसके स्रोत को घटते क्रम में दर्शाना है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट वसा प्रोटीन हुई, प्रोटीन वसा कार्बोहाइड्रेट, वसा प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट। देखो सबसे ज़्यादा जो हमें कैलोरी प्राप्त होती है वो वसा से प्राप्त होती है। एक ग्राम वसा नौ किलो कैलोरी प्रदान करता है और अगर प्रोटीन की बात की जाए तो प्रोटीन चार किलो कैलोरी प्राप्त करता देता है एक ग्राम प्रोटीन, और एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट की बात की जाए तो चार किलो कैलोरी ही वो देता है। मतलब कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का रेशो सेम होता है। सबसे ज़्यादा कौन देता है? वसा देता है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा कि हम जो सबसे ज़्यादा प्रोटीन दे रहा, वसा दे रहा है नौ किलो कैलोरी, उसके बाद प्रोटीन, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट।
अगला है, एक साधारण कार्य करने वाली महिला को प्रतिदिन कितने किलो कैलोरी और प्रोटीन की आवश्यकता होती है? ऐसी महिला जो साधारण कार्य करती है, साधारण कार्य करने वाली महिला को करीब 1900 कैलोरी चाहिए रहती है और 50 ग्राम प्रोटीन चाहिए रहता है। यहाँ पे प्रोटीन का और कोई ऑप्शन नहीं, अगर ऑप्शन यहाँ पे 45 या 46 ग्राम होता तो वही इसका आंसर आ जाता। लगभग 1900 कैलोरी साधारण काम करने वाली महिला को आवश्यक होती है। अगला है, मध्यम काम करने वाली महिला को कितनी कैलोरी और प्रोटीन चाहिए? जैसे सामान्य वाले को 1900 चाहिए है, मध्यम वाले को 2200 किलो कैलोरी चाहिए और 50 ग्राम प्रोटीन चाहिए है। अगला है, भारी काम करने वाले महिलाओं को कितने भारी काम करने वाली जो महिला होती हैं उनको कितनी कैलोरी और प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो उनको 3000 कैलोरी की आवश्यकता होती है। साधारण को कितनी होती है? 1900, फिर मध्यम को 2200 और जो भारी काम करती है उनको कितनी 3000 किलो कैलोरी चाहिए रहती है और प्रोटीन की मात्रा 50 ग्राम चाहिए रहती है। अब बात की जाए गर्भवती महिला है अगर, उसको प्रतिदिन अतिरिक्त कैलोरी एवं अतिरिक्त प्रोटीन की कितनी आवश्यकता हो रही है, कितने ग्राम अतिरिक्त कैलोरी चाहिए है और कितने ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन चाहिए। अगर जैसे कि साधारण अवस्था रहेगी और उसको 1900 कैलोरी साधारण महिला जो रहती है साधारण काम करने वाली, तो अगर उसको 1900 कैलोरी चाहिए और वो, वो अगर गर्भवती हो जाती है तो उसको इसमें 300 कैलोरी और ऐड करना पड़ेगा, मतलब गर्भवती महिला को 2200 किलो कैलोरी चाहिए रहेगा जो साधारण काम करती है। जैसे प्रोटीन की मात्रा अगर 46 ग्राम है तो अगर वो गर्भावस्था में है तो उसको प्लस 15 कैलोरी और चाहिए रहेगा, तो ये हो जाएगा करीब 61 ग्राम प्रोटीन उसको चाहिए रहेगा। तो ये इस ये एक मात्रा है कि अगर गर्भवती महिला है तो उसको साधारण जो उसका रिक्वायरमेंट है उससे 300 ज़्यादा चाहिए रहेगा और 15 ग्राम प्रोटीन ज़्यादा चाहिए रहेगा, 300 कैलोरी ज़्यादा चाहिए रहेगा और प्रोटीन 15 ग्राम ज़्यादा चाहिए रहेगा। अगला है शिशुवती महिला, जो मतलब जिसका शिशु हो गया हो, बच्चा हो गया हो, उसको प्रतिदिन कितने अतिरिक्त कैलोरी और प्रोटीन की आवश्यकता होगी। तो जिसका बच्चा हो गया हो, जैसे जनरल सी बात है, अगर उसको 2200 कैलोरी अगर वो मध्यम काम कर रही ज़रूरत है और अगर वो शिशुवती है तो उसको 550 कैलोरी और चाहिए रहेगा, क्योंकि उसको धात्री महिला रहेगी, उसको स्तनपान कराना रहेगा, तो उसको 550 कैलोरी और चाहिए रहेगा। और अगर प्रोटीन की मात्रा उसकी 50 है तो उसको 25 ग्राम प्रोटीन और चाहिए रहेगा, तो मतलब उसकी प्रोटीन की मात्रा करीब 75 ग्राम हो जाएगी। तो इसमें क्या होता है कि अगर शिशुवती महिला है तो अतिरिक्त कैलोरी और प्रोटीन कितना हो जाएगा, 550 एवं प्लस 25 हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये हमारा आज का वीडियो है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.